जय हिंद दोस्तों, आज हम चंद्रगुप्त नाटक की चर्चा करेंगे और ये भी चर्चा करेंगे आखिर चंद्रगुप्त नाटक जयशंकर प्रसाद ने क्यों लिखा, इनका इतिहास क्या है। इससे पहले भी जयशंकर प्रसाद ने 1912 ईस्वी में कल्याणी परिणय लिखा और उसी कल्याणी परिणय का एक परिवर्तित रूप 1931 में चंद्रगुप्त नाटक लिखा। आखिर चंद्रगुप्त नाटक का संबंध किससे है? तो याद रखना, चंद्रगुप्त नाटक का संबंध मौर्य वंश और नंद वंश से था और ये मगध साम्राज्य से था। आखिर मगध साम्राज्य का इतिहास क्या है? तो ये भी याद रखना, मगध साम्राज्य के इतिहास को अगर देखेंगे तो सबसे पहले मगध पर हर्यक वंश आया, जिसके संस्थापक बिंबिसार थे। हर्यक वंश के बाद फिर शिशुनाग वंश आया, फिर नंद वंश आया दोस्तों, और नंद वंश का संस्थापक महापद्म नंद था। और इस समय जो नंद निम्न कुल के शासक थे, दलित वर्ग से थे, इस समय घनानंद का शासक था। जयशंकर प्रसाद ने घनानंद को एक अत्याचारी, जनता को शोषण करने वाला, एक निर्दयी, ब्राह्मणों को कष्ट देने वाला एक अत्याचारी शासक के रूप में दिखाया है, जैसा कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। ये घनानंद, और इसी घनानंद ने, आगे मैं बताऊंगा, इसी घनानंद ने चाणक्य के पिता चनक का अपमान किया था। इसीलिए चाणक्य जब लौट के तक्षशिला से पाटलिपुत्रा आते हैं तो वह अपने परिवार को नहीं पाकर बड़ी दुखी होते हैं। लोग बताते हैं कि आपके परिवार को घनानंद ने भगा दिया, इसलिए वो अब बदला लेना चाहते हैं। वो घनानंद को बस बर्बाद करना चाहते हैं, डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं, और एक नायक की तलाश में है। और यह भी चर्चा करेंगे कि वो नायक चंद्रगुप्त उसे कैसे मिलता है। और इस नंद वंश का शासन जो था, जैसा स्क्रीन पर देख रहे हैं, मैंने घेर दिया है, ये पूरा जो है नंद वंश का एरिया था। दूसरी तरफ जो चंद्रगुप्त नाटक है दोस्तों, इनमें कुल चार अंक है और चौवालीस दृश्य है। और हर अंक में, पहले अंक में ग्यारह दृश्य, दूसरे में दस, तीसरे में नौ और चौथे में चौदह दृश्य है। तो इनको भी आप ध्यान रखना। और जो मौर्य वंश का समय जो है, स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, मौर्य वंश का समय लगभग 322 बीसी से 185 बीसी मौर्य वंश का समय है, ये भी ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं कि चंद्रगुप्त नाटक का जो मुख्य पात्र है वो चाणक्य है, चंद्रगुप्त है और <clears throat> तक्षशिला विश्वविद्यालय, मैंने इसकी चर्चा क्यों किया तो ध्यान रखना कि सबसे पहले चाणक्य जो है तक्षशिला विश्वविद्यालय में अध्ययन कर रहे थे। यह वही तक्षशिला विश्वविद्यालय है जिसकी स्थापना प्रभु राम के भाई भरत के पुत्र तक्ष ने किया था, इसीलिए इसका नाम तक्षशिला विश्वविद्यालय है, जो गंधार क्षेत्र में पड़ता है। और गंधार पर अभी जो है, गंधार का जो नरेश है, जो राजा है, नाटक के अनुसार आम्भिक का पिता है। और आम्भिक जो है यही तक्षशिला भी पड़ता है और आम्भिक जो है वहां का राजकुमार है। लेकिन <clears throat> गंधार नरेश और आम्भिक दोनों यमुनों से दोस्ती कर लेता है और यमुनों को भारत पर आक्रमण करने का रास्ता देता है, इसीलिए यहां पर इसे गद्दार के रूप में दिखाया गया है। जयशंकर प्रसाद ने गंध-, गंधार के राजकुमार थ्रू यह दिखाने का प्रयास किए हैं कि हमारे देश में भी बहुत सारे गद्दार हैं जो अंग्रेजों के समर्थन में लड़ाई करते हैं, उसे मदद करते हैं। इसी रूप में उन्होंने आम्भिक को, आम्भिक को दिखाया है। दूसरी तरफ इसी गंधार नरेश और गंधार की जो राजकुमारी, आगे मैं बताऊंगा, वह अलका है। वह देश प्रेम से ओतप्रोत है। वह अपने पिता का और अपने भाई का विरोध करती है। वह सेहरन से प्रेम भी करते हैं, ये भी चर्चा हम करेंगे। तो <clears throat> जो चाणक्य है वो तक्षशिला विद्यालय में अध्यापन करने के बाद, यानी अध्ययन करने के बाद, अंतिम समय में कुछ दिन अर्थशास्त्र पढ़ाने के लिए चाणक्य को, सेहरन को और भी राजकुमार जो वहां पढ़ रहे थे, गुरु दक्षिणा के रूप में गुरु ने इनसे कहा था कि जो नए बालक आए हैं उसे अर्थशास्त्र का ज्ञान दो। तो उसी अर्थशास्त्र के ज्ञान देने के लिए चाणक्य तक्षशिला विश्वविद्यालय में रुक जाते हैं और धीरे धीरे जो है चंद्रगुप्त, सेहरन, इन सब के नजदीक चाणक्य आते हैं और धीरे धीरे यही जो है <clears throat> आम्भिक का एक भेद भी खोलते हैं। इसकी भी चर्चा करेंगे। यहां पर राक्षस जो है यह घननंद का, मगध का आमत्य है, मंत्री है। यहीं पर <clears throat> आम्भिक की भी चर्चा हमने किया और आजीवक के रूप में एक साधु की भी चर्चा हुई है। दूसरी तरफ <clears throat> बाद की, इसको हम बाद में लेंगे, लेकिन अध्ययन की सुविधा की दृष्टि से हमने पहले लाया है कि मेगास्थनीस जो फेमस नाम है, बाद में दो सौ अंठानवे बीसी के करीब चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे और ये सेल्यूकस निकेटर के दूत थे। जब सेल्यूकस निकेटर का <clears throat> चंद्रगुप्त से, से संबंध स्थापित हुआ, उनकी पुत्री का वैवाहिक संबंध स्थापित हुआ, उसके बहुत बाद जो है मेगास्थनीज भारत में आए और मेगास्थनीज ने इंडिका बुक लिखा। ये याद रखना बहुत फ़ेमस बुक है इंडिका। मेगास्थनीज का जो इंडिका बुक है वो बहुत ही फ़ेमस बुक है इंडिका। इसमें इन्होंने विस्तार पूर्वक मगध साम्राज्य पाटलिपुत्र की चर्चा की है, साथ ही वहाँ रहने वाले सात जातियों की भी इन्होंने चर्चा की है। तो इसकी चर्चा और भी हम आगे करेंगे कि इसके बारे में जयशंकर प्रसाद क्या कहते हैं अपने नाटक में, उसकी चर्चा करेंगे। आगे जो सबसे महत्वपूर्ण आता है पात्र और पुरुष पात्र में देखें तो वो फिलिप्स है जो सिकंदर का छत्रप है, एनिसा क्रीटस सिकंदर का साथी है, साइटियस याद रखना यमन दूत है, दंडायन एक महान तपस्वी है। दंडायन ये महान इसलिए है, इसी दंडायन के शिविर में जो है चंद्रगुप्त और सिकंदर दोनों आते हैं। सो सिकंदर दंडायन को बुलाने के लिए भेजते हैं, लेकिन दंडायन जाते नहीं है, वो तपस्वी जाते नहीं है, तो मजबूत होकर मजबूर होकर सिकंदर को भी उनके यहाँ आना होता है। वहीं पर चंद्रगुप्त सिकंदर पूछते हैं क्या मैं भारत को जीत सकता हूँ? तो दंडायन बिना डरे कहता है नहीं, बिल्कुल तुम जीत नहीं सकते हो। तुम जो सामने चंद्रगुप्त को देख रहे हो यही भारत का भावी सम्राट है। और इसी समय जयशंकर प्रसाद ने यह भी दिखाया कि यहाँ पर चंद्रगुप्त और सिकंदर आपस में मिले, इससे पहले भी मिले हुए थे। जब किसी कारण से चंद्रगुप्त अचेत अवस्था में था तो बाघ से सिकंदर ने चंद्रगुप्त को बचाया था, तो पहले भी उनकी भेंट हुई थी। इसी तरह से धनदत्त है जो पाटलिपुत्र का सार्थवाह है, चंदन है धनदत्त का पार्षद है, बररुचि कत्यायन है जो मगध का आमत्य है, सटकार है मगध का मंत्री है, देव देववल, नागदत्त, गुणभद्र, गुणमुख्य, ये सब मालव के अधिकारी हैं। तो गौण पात्र को भी आप याद रखिएगा क्योंकि गौण पात्र से भी सवाल पूछ लेते हैं। आगे जब हम बढ़ते हैं कुछ और महत्वपूर्ण चीज है, सिकंदर की चर्चा किए बिना यह नाटक पूरा नहीं होगा दोस्तों। सिकंदर महान जो मैसिडोनिया का शासक था और कहा जाता था कि वह विश्व विजय करने के लिए निकला है और संपूर्ण विश्व को जीतते हुए भारत में वह झेलम नदी के तट पर आता है। और जब भारत में झेलम नदी के तट पर आता है तो वही जो है गंधार के आसपास चंद्रगुप्त से भी इसकी मुलाकात होती है, चाणक्य से भी मुलाकात होती है। और उससे पहले ही जो पहली लड़ाई सिकंदर की होती है वह राजा पोरस से होती है। इसी पोरस को जयशंकर प्रसाद ने पर्वतेश्वर कहा है।
यानी सिकंदर और पोरस की लड़ाई हुई। यद्यपि इस लड़ाई में कहा जाता है कि मगध का जो साम्राज्य घन, सम्राट घनानंद थे, उन्होंने पोरस का साथ नहीं दिया था। आखिर क्यों नहीं दिया था? तो इसके जर में कारण जयशंकर प्रसाद जी ने बताया है कि <clears throat> जो घनानंद अपनी पुत्री का विवाह जो है, विवाह का पैगाम पोरस के पास भेजा था, लेकिन पोरस ने यह कर, कहते हुए अस्वीकार कर दिया कि हम क्षत्रिय हैं, हम एक निम्न कुल की कन्या से विवाह नहीं करेंगे। तो इसी बात का बदला लेने के लिए घनानंद जब सिकंदर का पोरस पे आक्रमण होता है तो वो उसका मदद नहीं करता है। तो खैर सिकंदर और पोरस के बीच लड़ाई होती है, सिकंदर का जीत होता है। तो <clears throat> लेकिन पोरस की कार्यकुशलता को देखकर, वीरता को देखकर जब सिकंदर उनसे पूछता है कि तुम्हारे साथ कैसा व्यवहार किया जाए, तो पोरस कहता है कि एक राजा दूसरे राजा के साथ जैसा व्यवहार करता है वैसा ही व्यवहार किया जाए। तो ये भी कहा जाता है इतिहास में कि पोरस का राज्य सिकंदर लौटा देता है। अब <clears throat> सिकंदर जो है पाटलिपुत्रा पर आक्रमण करना चाहता है। वो उनके साथ जो साथी आए थे एनेसाक्रिटस, अरिस्टाबोलस, नियारकस, एक दूत भी थे, <clears throat> वो पाटलिपुत्रा का पता लगाने के लिए भेजते हैं। लेकिन पाटलिपुत्रा का एक विशाल सेना देख करके उनके दूत, उनके सैनिक आगे बढ़ने से, झेलम नदी से आगे बढ़ने से इनकार कर देते हैं। ये इतिहास की बातें मैं बता रहा हूं। <clears throat> और दूसरी तरफ जयशंकर प्रसाद बताते हैं कि अचेत अवस्था में सिकंदर जो है चंद्रगुप्त को बताते, बचाते हैं, जिसकी चर्चा हमने पीछे किया। इसी सिकंदर के जो दूत थे वह सेल्यूकस, सेल्यूकस निकेटर थे। बाद में राजा सेल्यूकस निकेटर बनते हैं और इन्हीं की पुत्री कार्नेलिया होती है, जिसका विवाह आगे चल के सिकंदर से होगा, जिसकी चर्चा करेंगे। और विवाह के बदले में सेल्यूकस निकेटर ने बहुत बड़ा क्षेत्र हेरास, हेरात, अराकोशिया और जो जेडोशिया, जो नॉर्थ ईस्ट का जो बड़ा क्षेत्र है, वह सिकंदर को दहेज में दे देते हैं। तो इसकी भी चर्चा करेंगे। <clears throat> आगे जो है, <clears throat> आगे जो सबसे महत्वपूर्ण जो है, यहां से हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है, इस बार भी पूछा है कि नीला और लीला कौन थी। यहां पर कल्याणी की चर्चा है दोस्तों। सबसे पहला सशक्त महिला पात्र में हमने कल्याणी को लिया है। इसके कारण यह भी था कि जो कल्याणी है वो घनानंद की पुत्री है और बगल में हमने चंद्रगुप्त मौर्य को लिया। इसके पीछे जो सबसे बड़ा रीजन है कि <clears throat> जैसे भारतीय फिल्म में एक नायक की एंट्री होती है और नायक का एंट्री जो होता है, आपने देखा होगा कि वो नायिका को बचाता है, फिर नायक और नायिका के बीच प्रेम होता है। तो जो कल्याणी है वह अपनी सहेली नीला और लीला के साथ वो सैर पर जाती है, भ्रमण पर जाती है। वहीं पर जो है, जब वह भ्रमण कर रही होती है, बैठी भी होती है अपने पार्क में, तो चीता का आक्रमण होता है। ये जरूर याद रखना, क्वेश्चन पूछा है किसका आक्रमण होता है, तो चीता का आक्रमण होता है। और सारे वहाँ के लोग त्राहिमाम त्राहिमाम कहते हुए इधर उधर भाग रहे होते हैं। जैसे मान लिया बाघ का आक्रमण हो जाए, चीता के यहाँ पर तो चीता का आक्रमण हुआ है, तो लोग त्राहिमाम कहते हुए भागने लगता है। उसी समय चंद्रगुप्त जो है तक्षशिला विद्यालय से अध्ययन करके वापस लौटे थे अपने दोस्तों के साथ, वो भी बिहार कर रहे थे। तो जैसे ही <clears throat> जैसे मैंने कहा कि जैसे हीरो की एंट्री होती है, वैसे ही हीरो की तरह चंद्रगुप्त की एंट्री जयशंकर प्रसाद ने कराया कि, कि चंद्रगुप्त ने सीधे धनुष बाण निकाला और तीर से जो है, एक ही तीर से जो है चीता को मार गिराया, उसके सर पे लगा बाण और चीता मूर्छित हो गई। अब लोग त्राहिमाम जो लोग कर रहे थे वो रुक गए और देखने लगे आखिर ये काम किस वीर ने किया। तो नीला और लीला जो है वो बताती है कल्याणी को कि यह जो है कोई वीर और नहीं है, यह मगध के ही जो है <clears throat> सेनापति का पुत्र चंद्रगुप्त है। तो फिर कल्याणी का प्रेम भाव चंद्रगुप्त के प्रति जगने लगता है। कल्याणी कहती है कि तुम मुझे जानते हो, तुम मुझे याद हो, तुमसे तो मैं पहले भी मिली थी। आज तक्षशिला विश्वविद्यालय जाने से पहले। चंद्रगुप्त कहता है जी देवी जरूर मिला था, आप पूर्ण रूप से मुझे याद हो। धीरे धीरे के बीच सोना बाबू वाला क्रिया आरंभ होती है, मतलब धीरे धीरे दोनों के बीच प्रेम उभरने लग उमड़ने लगता है। और कल्याणी कहती है कि तुम एक महान वीर हो, महान योद्धा हो, मैं अपने पिता से तुझे योग्य पद या जो है दक्ष या आपको पुरस्कार दिलवाऊँगी। इस तरह से दोनों में मिलन होता है। और याद रखना कि कल्याणी जो प्रमुख पात्र है और घनानंद की पुत्री है, मगध की राजकुमारी है, यही कल्याणी गीत गाती है। और ये एक गीत गाती है जो एग्जाम में पूछता है, वो आप ध्यान रखना। वो गीत क्या है सुन लीजिए। सुधा सीकर से नहला दो, लहरें डूब रही हो रस में। सुधा सीकर, कोड कर लेना सुधा। सुधा कौन पीती है? कल्याणी, चूँकि राजा की बेटी है इसीलिए सुधा का दूध पीती है। सिंपल कोडिंग याद हो गया। दूसरी तरफ आगे बढ़ते हैं दोस्तों, स्त्री पात्रों में जो सबसे सशक्त पात्र है उसमें एक पात्र सेल्यूकस निकेटर की बेटी कार्नेलिया है। एक सशक्त पात्र है कार्नेलिया, एक विदेशी है और सेल्यूकस निकेटर और चंद्रगुप्त, जो ये सेल्यूकस निकेटर का हमने इमेज लगाया है, चंद्रगुप्त के बीच झगड़ा होता है। सेल्यूकस निकेटर को चंद्रगुप्त हरा देता है और हरा, हार, हारने के बाद सेल्यूकस निकेटर को हेरात, एरिया, अराकोशिया, जोडेशिया, जो नॉर्थ वेस्ट का एरिया है भारत का और जो सेल्यूकस निकेटर के अधीन है, वो चंद्रगुप्त को देना पड़ता है। और <clears throat> सेल्यूकस निकेटर के साथ उसकी पुत्री कार्नेलिया भी आती है और कार्नेलिया को भी चंद्रगुप्त से प्रेम हो जाता है। याद रखिएगा, यही कार्नेलिया है। चूँकि कार्नेलिया थी इसलिए हमने इमेज के रूप में एक विदेशी लड़की को लिया है, जिससे कि आपको कार्नेलिया का इमेज याद रहे। तो ये कार्नेलिया को प्रेम हो जाता है और भारत के भूमि से प्रेम हो जाता है। यहां पर एक चीज और ध्यान रखना, आखिर जयशंकर प्रसाद एक विदेशी लड़की से भारत का गुणगान क्यों गवाया है? इसके पीछे मूल कारण है, जयशंकर प्रसाद यह दिखाना चाहते थे कि जब एक विदेशी भारत का गुणगान गा सकता है, भारत का गौरव गान गा सकता है, फिर आप क्यों नहीं? खास करके एक विदेशी लड़की जब भारत का गुणगान गा सकती है तो हम अपने पौरुष से क्यों हताश हो, हम भी अंग्रेजों से लड़के उसे भगाएँ। तो इसीलिए यह बात कही गई है। और <clears throat> इसीलिए जो सेल्यूकस निकेटर की पुत्री कार्नेलिया है, वही गाना गाती है, अरुण यह मधुमय देश हमारा, एक गीत गाती है, याद रखना, कार्नेल, कार्नेलिया गाती है, अरुण यह मधुमय देश हमारा, जहाँ अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा। इसी कार्नेलिया की सहेली है एलिस। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा है, गौण पात्र पूछ लिया जाता है, तो मैंने इसको भी विदेशी लड़की का इमेज लिया है जिससे आपको आसानी से याद हो जाए। तो एलिस जो है वो कार्नेलिया की सहेली है, ये 100% आप याद रखिएगा। और भी आगे इनकी चर्चा करेंगे। अब आते हैं कुछ और प्रमुख स्त्री पात्र जो देश प्रेम से जुड़ी हुई थी। उसमें पहला नाम आता है सुहासिनी। सुहासिनी जो है, जो फेमस पात्र है, उसमें मैंने इनका इमेज लगाया है। सुहासिनी जो चाणक्य की प्रेमिका है, और इनका भी इतिहास है कि चाणक्य इनसे बहुत प्रेम करता है, लेकिन चाणक्य जब तक्षशिला विश्वविद्यालय में अध्ययन के लिए चला जाता है और लंबे समय तक लौट करके नहीं आता है, तो जो राक्षस है, जो घनानंद का मंत्री है, मजबूरी में उनसे प्रेम करना पड़ता है। तो एक तरह से सुहासिनी को नर्तकी बनना पड़ता है। जब चाणक्य लौट करके लौट करके पाटलिपुत्रा आता है तो जब ये पता चलता है कि उनकी सुहासिनी घनानंद के दरबार में एक नर्तकी बन गई है तो चाणक्य कहता है, मेरा सब कुछ लुट गया, सब कुछ बर्बाद हो गया, जो मेरे पास था सब कुछ खो गया। तो <clears throat> ये सुहासिनी जो गाना गाती है वो याद रखना। एक गाना है सुहासिनी का, तुम कनक किरण के अंतराल में लुप छिप कर चलती हो क्यों, हे प्राणवती सौंदर्य बना दो, मौन भरी रहती हो क्यों। इसी तरह से एक और गाना है, आज इस यौवन की माधवी कुंज में कोकिल बोल रहा। ये सुहासिनी का जो है गाना है, याद रखना। आज इस यौवन के माधवी मा, माधवी कुंज में कोकिल बोल रहा है। तो सुहासिनी जो है बड़ा ही मजबूत कैरेक्टर है और एक देश प्रेम के रूप में और यह नर्तकी के रूप में बाद में जो है घनानंद के यहाँ काम करती है और ये दो गाना गाती है, यद्यपि तीन गीत गाई है, दो गीत आप यहाँ पर याद रखना। अगला जो महत्वपूर्ण स्त्री पात्र है वो अलका है। मैंने इमेज इसीलिए लगाया कि अलका का इमेज आपके दिमाग में बैठ जाए। तो ये जो अलका है यह जो है तक्षशिला की राजकुमारी है, यानी गंधार की राजकुमारी है, आम्भिक की बहन है। याम्भिक जो एक तरह से हम कहें कि देशद्रोही है, यमनों को आक्रमण करने में मदद करता है, लेकिन अलका देश प्रेम से ओतप्रोत है, वह सिहरन से प्रेम करती है। अलका ने तीन गीत गाए हैं, इनको भी ध्यान रखना, इनके प्रथम गीत याद रखना। प्रथम यौवन मदिरा से मस्त, प्रेम करने की थी परवाह। प्रथम यौवन मदिरा से मस्त, प्रेम करने की थी परवाह। तो इसको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अलका पात्र जो जयशंकर प्रसाद ने अलका के रूप में यह दिखाने का प्रयास किया है कि स्त्रियां सिर्फ घर में नहीं रहती है, बल्कि स्त्रियां भी देश प्रेम से ओतप्रोत होकर वह अपने दुश्मनों से लड़ती है, उसके खिलाफ हथियार उठाती है, उसके खिलाफ षड्यंत्र करती है। इसकी चर्चा यहाँ पर किया है। इसी तरह से एक पात्र है मालविका, बहुत फेमस पात्र है मालविका के रूप में हमने स्क्रीन पर लिया है। मालविका यह सिंधु देश की राजकुमारी है और ये मालिका मालविका भी चंद्रगुप्त से प्रेम करती है। तो <clears throat> इनके जो गीत फेमस है याद रखना, मधुप कब एक कली का है, पाया जिसमें प्रेम रस सौरभ और सुहाग। मधुप कब एक कली का है, यानी मधुप मतलब भौरा कभी भी एक कली का नहीं हो सकता। पाया जिसमें प्रेम रस, सौरभ और सुहाग वहीं चला गया। तो ये जो है <clears throat> खासकर सिंधु देश की राजकुमारी मालविका का भी यहाँ पर वर्णन किया गया है स्त्री पात्र के रूप में। एक कहानी और भी मैं आपको बताऊँगा, जयशंकर प्रसाद ने भी दिखाया है कि चाणक्य जो थे वह एक भावुक भावुक प्रेमी थे। इसीलिए जो उनके गुरु चाणक्य थे वो समझते थे कि अगर ये भावुकता में रहा तो यह सम्राट नहीं बन सकता था। इसीलिए चाणक्य ने बहुत सारी जो है चंद्रगुप्त की प्रेमिका को मरवा भी देते हैं। कहा जाता है कि चाणक्य जाते हैं, बहुत सारी उनकी प्रेमिका से पूछते हैं कि बताओ तुम चंद्रगुप्त को शासक बनने के लिए क्या कर सकती हो? तो उनकी प्रेमिका कहती है मैं तो उनके लिए जान दे दूँगी। तो फिर इसी वक्त जो है चाणक्य उससे वचन लेते लेते हैं और कहते हैं इस पहाड़ी से तुम कूद जाओ। तो बहुत सारे यानी सम्राट बनाने के लिए चंद्रगुप्त को बहुत सारे छल बल सब का प्रयोग किया। आगे मैं ये भी बताऊँगा कि जब चंद्रगुप्त शासक बन जाता है तो शासक बनने के बाद जो उत्सव मनाया जाता है उस उत्सव को भी चाणक्य रुकवा देता है, क्योंकि चाणक्य को यह डर है कि कहीं उत्सव में कोई चंद्रगुप्त की हत्या ना कर दे कोई विद्रोही, कोई विरोधी पक्ष का, इसीलिए वो जो है ये भी काम कर देता है। आगे हम बढ़ते हैं, एक दो पात्र और महत्वपूर्ण है। एक पात्र है मणिमाला, ये भी जो मैंने स्क्रीन के रूप में लिया है मणिमाला, ये धनदत्त की पत्नी है और ये भी एक सशक्त महिला के रूप में नाटक में आया है। इसी तरह माधवी है जो एक चंदन की पत्नी है। तो ये सब पात्र जो है <clears throat> हम लोग देखते हैं कि <clears throat> चंद्रगुप्त नाटक में आया है। तो चंद्रगुप्त नाटक में जो है इतिहास और कल्पना का सुंदर समन्वय जयशंकर प्रसाद ने किया है। और चंद्रगुप्त नाटक के जो पुरुष पात्र है वो अधिकतर पुरुष पात्र जो है ऐतिहासिक है, जिसका वर्णन मौर्य वंश का इतिहास पढ़ेंगे तो वहां आपको देखने को मिलेगा। जबकि स्त्री पात्र में जयशंकर प्रसाद ने अधिकतर स्त्री पात्र को वो काल्पनिक पात्रों को लिया है। तो इसको भी आप ध्यान रखिएगा, कितने भाग में है, उनका विभाजन क्या है। तो आज के लिए इतना ही। इस वीडियो को बनाने में मैंने शुरू में कहा बहुत मेहनत लगा है, तो जरूर अंतिम में अगर वीडियो देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और फीडबैक देखकर आने के अपना फीडबैक देना और बताना कि ये वीडियो कैसा लगा। अगर आप पॉजिटिव व्यू देंगे तो इसी तरह हम संपूर्ण नाटकों को बहुत ही एक चित्रात्मक रूप में, एक फ़िल्म के रूप में आपको बताएँगे। और मैं अपने छात्रों से भी कहना चाहूँगा कि हर एक वीडियो में एक टीचर का बहुत मेहनत होता है तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। अगर आप संपूर्ण साहित्य को संपूर्णता में पढ़ना चाहते हैं इसी तरह तो हमारा फिर से हिंदी साहित्य का भी नया बैच शुरू हो गया है। आप फ्री 10-15 क्लास लेकर देख सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद।